हेलो दोस्तों, मैं doctor Amol Mourya, business coach, corporate trainer, sales trainer, real estate expert, स्वागत करता हूं आप सबका हमारे इस YouTube channel पर, इस फ्री लर्निंग यूनिवर्सिटी में। आज इस समय को देखते हुए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो है delegation. और delegation के बारे में मैं आपको इस video में पूरी तरह से बताना चाहता हूं, ताकि आप इस video को देखने के बाद ये पूरी तरह से पक्का हो जाए कि आप delegation के एक्सपर्ट बन जाएंगे। हाँ दोस्तों, मैं प्रॉमिस कर रहा हूं, अगर ये video पूरा एंड तक आप देखते हैं तो आप delegation के एक्सपर्ट बन जाएंगे। आप समझने लगेंगे कि delegation ये वर्ड कितना इंपॉर्टेंट है एक बिजनेसमैन के लिए, एक एंटरप्रेन्योर के लिए, ग्रो करने के लिए। delegation का मतलब है अपनी टीम में, अपनी कंपनी में काम को ठीक तरीके से लोगों में बांटना, काम को डेलीगेट करना। क्यों जरूरी है? इसीलिए जरूरी है दोस्तों, क्योंकि एज अ बिजनेसमैन आप ग्रो किए हैं उस क्वालिटी की वजह से जो आपकी एक यूनिक क्वालिटी है। अगर आप हर काम करते रहेंगे, हर छोटे मोटे काम में आप इन्वॉल्व होते रहेंगे, तो कंपनी ग्रो कैसे करेगी? डेलीगेट करना जरूरी है। आज के समय में आपको ये आइडेंटिफाई करना जरूरी है कि delegation के बेनिफिट्स क्या है। और जब आपने delegation के प्रोसेस को समझ लिया और delegation के बेनिफिट्स को जान लिया, तो वो डेलीगेट सही व्यक्ति को काम करना जरूरी है। कुछ मैनेजर्स ऐसे होते हैं जो पूरा काम खुद ही करते हैं, कुछ मैनेजर्स ऐसे होते हैं या ओनर्स ऐसे होते हैं जो पूरा काम अपनी टीम को दे देते हैं। दोनों भी गलत है, दोनों तरीके से टीम का, कंपनी का फायदा नहीं हो सकता। आपको कुछ काम डेलीगेट करना है और कुछ काम आपकी स्किल के अनुसार करना है, लेकिन ये समझना जरूरी है। क्यों? क्योंकि एज अ बिजनेस ओनर जब आप अपनी स्किल पे, अपने काम पे फोकस करेंगे तभी कंपनी की ग्रोथ होगी, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। अदरवाइज क्या होगा कि आप छोटे-मोटे काम में इन्वॉल्व होकर अपना इंपॉर्टेंट समय वेस्ट कर देंगे और delegation प्रॉपर ना करने की वजह से कंपनी प्रॉब्लम में आ जाएगी। कैसे? मान लीजिए कि आप कुछ काम की वजह से तीन दिनों के लिए बाहर चले गए, आप कोई training के वजह से चले गए, कोई training अटेंड करने चले गए, कोई भी काम हो सकता है, कोई कॉन्फ्रेंस हो, कुछ भी, किसी एक्सपो में आप चले गए, उस दौरान आपने प्रॉपरली काम डेलीगेट नहीं किया है तो संभालने वाले लोग नहीं है और delegation प्रॉपर ना होने की वजह से आपके लॉसेस बढ़ रहे हैं, आपका बिजनेस सफर कर रहा है। ये सब का प्रॉब्लम और सोल्यूशन एक ही है, काम को सही तरीके से डेलीगेट करना। वो कैसे पॉसिबल है? जब आप समझेंगे कि delegation के फायदे क्या है। Delegation need of the hour है, आपको डेलीगेशन ऑफ वर्क करना जरूरी है। तो क्या है बेनिफिट delegation के? delegation का सबसे इंपॉर्टेंट और पहला बेनिफिट है मोर प्रोडक्टिविटी। आपकी प्रोडक्टिविटी, आपकी कंपनी की प्रोडक्टिविटी ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है। दोस्तों, delegation से सिर्फ वर्कलोड कम नहीं होता, आपका वर्कफ्लो और आपकी कैपेसिटी दोनों बढ़ जाती है। तो प्रोडक्टिविटी तो ऑटोमेटिकली इंक्रीज होगी जब आपकी कैपेसिटी अच्छी हो जाएगी, आप उस स्किल पे फोकस करेंगे जिस स्किल की वजह से आपने ये बिजनेस यहां तक लाया है। धीरे धीरे क्या हो जाता है कि एक बिजनेसमैन, एक एंटरप्रेन्योर कुछ दिनों बाद उन काम में इन्वॉल्व हो जाता है जो उसका एक्चुअली एरिया ऑफ वर्क नहीं है, फिर भी सही आदमी ना होने की वजह से या सही delegation ना करने की वजह से वो समय वेस्ट करता रहता है। उसे पता ही नहीं चलता कि सुबह से शाम कैसे होगी, कैसे पूरा दिन खत्म हो गया, फिर भी कोई प्रोडक्टिव काम नहीं हुआ। सो delegation का पहला फायदा है कि प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है अगर आपने सही आदमी को सही तरीके से काम डेलीगेट कर दिया है तो। Second benefit of delegation is more time to focus on strategy and growth. दोस्तों, बिजनेसमैन का प्राइमरी पहला काम यही है कि वो कंपनी के ग्रोथ और एक्सपेंशन पे फोकस करे, ना कि छोटे-मोटे काम में। और आपको ज्यादा समय कब मिलता है? जब आप छोटे-मोटे काम को डेलीगेट कर देते हैं, तब आपको सोचने का समय मिलता है स्ट्रैटेजी के बारे में, आपको समय मिलता है एक्सपेंशन के बारे में।
तीसरा बेनिफिट जो delegation से मिलता है वो है more time to develop as a leader. आपको भी as a business owner, as an entrepreneur खुद को डेवलप करना है। खुद को डेवलप करने के लिए समय चाहिए। अगर आप छोटे मोटे काम में उलझे रहेंगे जो आपका फोटे का नहीं है, आपके एरिया का नहीं है, तो आप एज ए लीडर डेवलप कब होंगे? आपको सीखते रहना है। दोस्तों, जो जितना ज़्यादा सीखता है, जिसकी लर्निंग ज़्यादा होती है, उसी की अर्निंग ज़्यादा होती है, सीधी सी बात है। और उसके लिए आपको टाइम की ज़रूरत होती है। टाइम कब मिलेगा? जब आप काम को सही तरीके से डेलीगेट करेंगे। Point number four, the fourth benefit is more efficient and effective team. जब आप अपनी टीम को ठीक तरीके से वर्कलोड डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, टीम की एफिशिएंसी बढ़ती है, टीम का एक दूसरे के साथ बॉन्डिंग बढ़ता है। ये फायदा ओवरऑल बिजनेस कंपनी को होता है। The fifth benefit which is related with delegation is motivation and fulfilment. जो टीम को ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है, ज़्यादा अच्छा काम डेलीगेट किया जाता है और जो अच्छे रिजल्ट देते हैं, उनका ऑटोमेटिकली मोटिवेशन लेवल हाई होता है, क्योंकि जब वो काम को अकम्प्लिश करते हैं तो वो अचीवमेंट की जो फीलिंग है वो उनके अंदर एक बहुत सेंस ऑफ अचीवमेंट लाती है और वो सेंस ऑफ अचीवमेंट की वजह से आपका team more effective and efficient हो जाता है। Point number six, six benefit is new skill development and team members. जब आप टीम को कोई नया काम देते हैं, उन्हें जिम्मेदारी सौंपते हैं और वो काम को कंप्लीट करते हैं, तो उनकी सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ साथ स्किल डेवलपमेंट भी होता है, उनका स्किल बढ़ता है उस काम को हैंडल करने के लिए। हो सकता है पहले लेवल पे उन्हें लगे कि ये काम डिफिकल्ट है, लेकिन एक बार हैंडल करने के बाद जब वो उसके एक्सपर्ट बन जाते हैं तो उनका स्किल डेवलपमेंट होता है और स्किल डेवलपमेंट के वजह से ही कंपनी का automatically overall growth and expansion होता है। तो दोस्तों, ये थे वो छह बेनिफिट्स रिलेटेड विद delegation जो आपको मदद करेंगे as a business owner grow करने में। अगर आपको हमारे टॉपिक्स बहुत पसंद है, अगर आपको हमारा YouTube channel बहुत पसंद है, तो जरूर लाइक बटन पर क्लिक कीजिए। अगर एक भी वीडियो मिस नहीं करना चाहते तो सब्सक्राइब पे क्लिक कीजिए। और अगर आपको लगता है कि आप हमेशा एक भी वीडियो हमारा कभी मिस नहीं करना चाहते तो बेल आइकॉन को हिट कीजिए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, हमारे वीडियोस को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करने के लिए धन्यवाद।